नमस्कार, आज हम बात करेंगे मन की चंचलता के बारे में या वात के कारण जो मानसिक रोग होते हैं उसके बारे में। इसको समझने के लिए एक स्टोरी से शुरू करते हैं। एक बार क्या हुआ कि जो प्लेन होता है, एरोप्लेन होता है, उसमें कुछ लोगों को दारू पीने के लिए दी गई, शराब, ड्रिंक, अल्कोहल दिया गया। तो जो अमेरिकन आदमी था उसको दिया गया तो वो बैठ के अपना क्या करना, गेम वेम खेलने लग गया। जर्मन आदमी ने दारू पी तो वो बुक पढ़ने लग गया। जापानीज आदमी ने दारू पी तो वो ड्राइंग करने लग गया। और जो इंडियन भारतीय आदमी था उसने दारू पी तो उसने क्या किया, वो पायलट के पास गया और उसको बोला, हट, आज तेरा भाई उड़ाएगा। बस यही होता है वातज उन्माद वालों के साथ में कि ऐसी चीज़ जो सवारी है नहीं उसको बैठ के कि आज मैं घोड़ा चला रहा हूँ, घोड़ा है नहीं बट वो बोल रहे कि आज मैं घोड़ा चला रहा हूँ, या गाड़ी है नहीं फिर भी मैं गाड़ी चला रहा हूँ, कुछ है नहीं फिर भी देखो मैंने ये पहना है। तो जो इस तरह की एक्टिविटी करते हैं या ये जो वात बढ़ने के कारण जो मानसिक रोग होता है उसके क्या-क्या लक्षण हैं, वो क्यों होता है और उसमें क्या-क्या इलाज आयुर्वेद में बताया गया है, पूरी जानकारी इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का mishraveda में, जहां हम बात करते हैं शुद्ध आयुर्वेद के बारे में। और आज का टॉपिक है वात के कारण होने वाला मानसिक रोग या मन की चंचलता के कारण जो मन के रोग होते हैं उसके बारे में। तो वातज उन्माद के लक्षण बताते हुए वाग्भट ऋषि जो अपना अष्टांग हृदय नाम का ग्रंथ है उसके उत्तर स्थान में जो छठा चैप्टर है उसमें उन्होंने कुछ लक्षण बोले। पहला लक्षण बोला है कि जिस व्यक्ति के भी शरीर में वात बढ़ेगा और मन में चंचलता हो जाएगी वो व्यक्ति दुबला पतला होने लग जाएगा। हमारे पास एक पेशेंट है जिन्होंने बीच में क्या किया था कि कुछ ही समय में लगभग तीन महीने में पंद्रह किलो वेट लॉस किया था। तो उसके कारण उनका इतना वात बढ़ा हुआ है कि वो शांत नहीं रहते, हमेशा खटपिट खटपिट कुछ ना कुछ बोलते रहते हैं, मन उनका नींद नहीं आती है, दिमाग में कुछ ना कुछ चालू रहता है। तो ऐसे लोग जो वात जब भी बढ़ेगा और आपको मानसिक रोग होगा तो पहला लक्षण आपको देखने मिलेगा वेट लॉस होना। या जिन लोगों ने बहुत रैपिड वेट लॉस किया है ऐसे लोगों को कि बहुत ही कम इंटरवल इंटरवल में बहुत ज़्यादा फास्टिंग करके तेल वेल घी भी सब बन के केवल कच्चा खाकर वाटर एनिमा ये सब लेकर, ऐसे लोगों को जो मन के रोग होते हैं वात के कारण होते हैं और उसमें वेट लॉस सबसे पहला लक्षण देखने मिलेगा। फिर वाग्भट ऋषि और कुछ लक्षण बोलते हैं कि अकारण हंसना, नाचना, गाना, रोना, ड्रामा करना, मतलब कुछ हुआ है नहीं, सब नॉर्मल चल रहा, अचानक से हाँ, मेरी ज़िंदगी नरक हो गई, सब ये सब तो एकदम बकवास है, मैं क्यों जी रहा हूँ, या फिर अचानक से हंसने लगना, हाँ हाँ हाँ, या अचानक से गाना बजाने लगना, कोई बजाने के लिए नहीं है तो खुद ये ऐसे कुछ बजाने लगना, या हाथ को ठोकते पीटना, दिमाग को ऐसे ऐसे करते लगना। तो ऐसे लोग जो बिना एक्टिविटी किए नहीं रह सकते, कुछ ना कुछ उनको करना है। शांत अगर कोई बोल दे भाई पाँच मिनट आप केवल शांत बैठ जाओ, वो शांत नहीं बैठेंगे, हाथ पैर चलाएंगे, पैर को पैर को ऐसे ऐसे हिलाते रहेंगे, या हाथ को कुछ ना कुछ हिलाते रहेंगे, नाखून खाएंगे या फिर इन नाखून को फोड़ते रहेंगे, बालों में कुछ ना कुछ करते रहेंगे। तो ऐसे लोग जो बिना किसी कारण के नाचना, गाना, हंसना, शरीर को बजाना, नाखून को कटकटाना, दांतों को पीसना, ऐसी चीज़ें करते हैं, इसका मतलब है कि आपके शरीर में वात के कारण मानसिक रोग आपको हो रहे, होने लग गए हैं। फिर वाग्भट जी एक और चीज़ बोलते हैं, बहुभाषिता। बहुत भाषी, बहुभाषिता मतलब जिनको बिना बोले नहीं रह सकते, कि कुछ ना कुछ उनको बोलना है। अगर कुछ है, सपोज कि कहीं पे किसी का कुछ देहांत हो गया, वो वहाँ गए तो वहाँ पर भी कोई ना कोई टॉपिक लेके चालू हो जाएंगे कि भाई मौन सभा है, सबको मौन रहने बोला है, फिर भी वो कुछ ना कुछ बोलेंगे या शरीर को ऐसे मटकाएंगे, कुछ ना कुछ ऐसे करेंगे। जैसे मेरे पास एक पेशेंट आती थी, अठारह या बीस साल की एक लड़की थी, तो वो कैसे बात करती थी, डॉक्टर पता है मैं मेरे साथ क्या, तो ये उसके बोलने का तरीका था कि सडन वो ऐसे देखते देखते अचानक से ऐसे उसका हाथ, अचानक से ऐसे सिर होता था। तो जो अंगों को मटकाना या जिनको भयंकर कुछ तो कुछ बोलते रहना है, कुछ तो कुछ बिना बोले नहीं रह सकते और बिना टॉपिक के, कि टॉपिक संभव कुछ और चल रहा था, जैसे हम वात के बारे में बात कर रहे हैं तो वो कहीं पहुंच जाएगा कि अमेरिका का तो ऐसा है, मंगल ग्रह पे फिर ये हुआ था, फिर चाइना में पानी क्यों निकाला तो पाकिस्तान में खाना कम हो गया है, इंडिया क्रिकेट खेलने क्यों गया है, पर आज तो रसोई में दाल चावल बन, बनाकर बैठा है, इतनी बारिश में दाल चावल के लिए सचिन तेंदुलकर का रिटायर्ड होना जरूरी था। तो कुछ भी मतलब टॉपिक कुछ कहीं है नहीं और उन सबको एकदम मिलाकर जो करते हैं वो है वातज उन्माद के लक्षण। और, और एक दो लक्षण बोलते हैं कि उनके मुंह से हमेशा झाग निकलता रहेगा या हमेशा उनको घूमने का मन करेगा, कहीं ना कहीं मतलब घर में बैठना है, बाहर तूफान आ रहा है फिर भी उनको बाहर जाने का मन रहेगा, बाहर कुछ करने की उनकी इच्छा रहेगी। और एक खास लक्षण देखने मिलेगा कि कुछ खाने के लिए वो बार बार मांगेंगे कि भाई आज ना समोसा जलेबी पकौड़ा बनाओ और आज आलू और मटर का पराठा बना दो, ठीक है, घर वालों ने मेहनत करके आलू का पराठा मटर का पराठा बना दिया। अब जैसे ही वो पराठा बन के सामने आएगा वो उसको रख देंगे, हाँ मेरे को नहीं खाना है, तो तुरंत कुछ मांगा था और थोड़ी देर बाद उसको कुछ मना कर देना। इस तरह के जो इतने रैपिड चेंजेस आपको देखने मिलेंगे वो है वातज उन्माद के लक्षण। और एक दो लक्षण देखने मिलेंगे कि वो हमेशा ना आँख को ऐसे ऐसे कहीं यहाँ बार बार इस तरह घुमाते रहेंगे, ये एक चीज़ देखने मिलेगी। एक और चीज़ उन्होंने बोला है, जब जब ये भूखे रहेंगे, मतलब खाना खाया था खाना हजम हो गया और ये भूखे तो इनके symptoms ज़्यादा बढ़ जाएंगे। खा खाना खा लिया तो थोड़ी देर शांत भी हो जाएंगे, पर जैसे ही ये भूखे रहे कुछ खाए नहीं तो इनकी ये सारी एक्टिंग, कुछ भी बोलना वोलना कि कोई मुझे मार डालेगा, मुझे ये हो जाएगा, किसी ने मेरे ऊपर ये कर दिया है, तुम्हें पता है। मेरे पास एक पेशेंट आती हैं कि वो एकदम बासी खाना ही खाती हैं और वो एकदम दुबली पतली सी पूरा ब्लैकिश पूरा उनका स्किन हुआ है। उनका एक ही चीज़ बोलना है कि डॉक्टर मैं किसी को नहीं मानती, मेरे को केवल भगवान वो करता है, भगवान मेरे से बात करता है। तो इस तरह की जो चीज़ें हैं कि मतलब कुछ भी कनेक्शन कहीं का भी वो वात के कारण होता है।
अब इसमें करना क्या है, ये चीज़ें होती क्यों है? तो सिंपल सी बात है, जो लोग बहुत ज़्यादा उपवास करते हैं, वात प्रकृति के ऑलरेडी मतलब दुबले पतले कमज़ोर है, जो मन से थोड़े से कमज़ोर होते हैं, बहुत जल्दी जो डर जाते हैं, जिनको थोड़ा भी कुछ बोल दो कि ओम फट ये कर दिया तो वो सच में मान लेते कि अरे मेरे ऊपर ये कर दिया। तो इस दिमाग से थोड़े से मतलब बहुत अल्प सत्व जिसे आयुर्वेद में बोलते हैं, बहुत जल्दी जो डर जाते हैं, रूखा सूखा बहुत खाते हैं, ट्रैवलिंग बहुत करते हैं, रात में जिनको जागने की आदत है, एसी पंखे से तकलीफ होती है, इस तरह के लोगों को ये तकलीफें होती है। करना क्या है, वात बढ़ने के कारण ये हुआ है, जितनी भी चीज़ें वायु को कम करती हैं वो इसमें फ़ायदेमंद रहेगी। मतलब जो भी चीज़ें नेचर में गर्म है और चिकनी है वो सब फ़ायदा करेगी। तो चक्रदत्त जी ने कुछ कमाल के कॉम्बिनेशंस बोले हैं जो घर पे कर सकते हैं, और कई सारे ट्रीटमेंट पंचकर्म या आयुर्वेदिक सेंटर में करा के जाकर कराना वो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। घर पे क्या किया जा सकता है, तो वो बोलते हैं जो तिल का तेल होता है, तिल का तेल क्या है, उष्ण है, गर्म है और चिकना है नेचर में, ठीक है, जिसको हम संस्कृत में उष्ण स्निग्ध बोलते हैं। तो गर्म भी है और चिकना भी है। उसके अंदर जो लहसुन होता है, लहसुन क्या है, मेद्य है, ब्रेन पे बहुत अच्छा काम करता है, दिमाग तक जाकर काम करता है। और लहसुन कैसा है, जमीन के नीचे होता है, तो अर्थ एलिमेंट डोमिनेंट चीज़ है वो, तो गर्म है, हैवी है। वात क्या है, हल्का है नेचर। तो वात के हल्केपन को कंट्रोल करने के लिए, वात के ठंडक को कंट्रोल करने के लिए, वात के ड्राइनेस को कंट्रोल करने के लिए हमें चिकना, भारी, गर्म ऐसे आइटम चाहिए। लहसुन में वो सारी प्रॉपर्टी है, तिल तेल में वो सारी प्रॉपर्टी है। तो तिल का तेल 10 एम एल ले लो, 2 चम्मच ले लो, उसमें 4 से 5 लहसुन की कली डालकर थोड़ा पकाओ। और ये चीज़ उनको खाने के लिए, उस पेशेंट को जब भी वो खाना खाएंगे दिन में 2 से 3 बार डेफिनेटली देना चाहिए, इससे उनको बहुत अच्छा फ़ायदा होगा। फिर एक और दवा इसमें जो बहुत अच्छा काम करेगी वो है मुनक्का। मुनक्का जिसको कि संस्कृत में द्राक्षा बोलते हैं, ब्लैक रेजिन्स, तो 10 ग्राम मुनक्का ले लो, उसके अंदर आधा चम्मच शतावरी पाउडर, आधा चम्मच यष्टि मधु जिसको मुलेठी बोलते हैं वो उसका पाउडर, और आधा चम्मच अश्वगंधा का पाउडर। ये तीनों चीज़ों को कंबाइन करके अगर लेते हैं खाना खाने के बाद सुबह शाम, ये भी मन को शांत करने में मदद करता है। इसमें भैंस का दूध बहुत अच्छे से काम करेगा, क्योंकि जिनको वात के कारण मन की चंचलता होती है, शांत नहीं होते, ऑल द टाइम खटपिट खटपिट कुछ ना कुछ चालू है, ऐसे लोगों को भैंस का दूध, क्योंकि भैंस का दूध एक तो पचने में भारी होता है, भैंस का दूध बहुत भारी होता है, दूध में चिकनापन होता है, भैंस के दूध में सबसे ज़्यादा फैट या चिकनापन होता है। और हम सभी जानते हैं कि जो ब्रेन होता है और बॉडी के बीच में जो ब्लड ब्रेन बैरियर है उसमें फैट सोल्यूबल आइटम या फैट ही जा सकता है, लिपिड ही जा सकता है। तो भैंस का घी खाना, ठीक है, या भैंस का दूध पीना, अगर उन ऐसे लोगों को नींद नहीं आती तो चित्रक मूल नाम की एक औषधि मिलती है, वो आधा ग्राम चित्रक मूल पाउडर एक ग्लास भैंस के दूध के साथ अगर लेते हैं तो इससे मन शांत होता है, नींद अच्छे से आने में मदद होती है। ये चीज़ कर सकते हैं। और पूरी बॉडी पे लगाने के लिए बला अश्वगंधादि जैसे तेल होते हैं, तो उस बला अश्वगंधादि तेल से मालिश करना। इन सारे पेशेंट्स में बस्ती नाम का जो ट्रीटमेंट है, जहाँ से पेट साफ होता है वहाँ से तेल या फिर काढ़े वाली औषधियाँ दे दे के, क्योंकि उनका एब्जॉर्प्शन बहुत फास्ट होता है। स्मॉल और लार्ज इंटेस्टाइन है, वहाँ पे मज्जाधर कला नाम की एक चीज़ है। अब ये जो मज्जा है उसका डायरेक्ट रिलेशन ब्रेन से होता है, तो ब्रेन को औषधि पहुँचानी है तो बस्ती करके दे दो, वो जितना अच्छा होगा ब्रेन अपने आप ठीक हो जाएगा। तो वो वाले आप जो आपके पंचकर्म सेंटर होंगे वहाँ पे जाकर बस्ती करा सकते हो। शिरोधारा जैसे ट्रीटमेंट बहुत अच्छे काम करते हैं। नॉर्मल तिल तेल का भी अगर उस पेशेंट को लिटा के कंटिन्यू तेल की धारा करे और उनको बाल धोने नहीं देना है, वो तेल लगे रहने देना है दो से तीन दिन तक, तो स्नेह ऑयल का एब्जॉर्प्शन हो हो के जो वायु है वो कम होने में मदद मिलती है। नाक में डालने के लिए अणु तेल जैसे जो तेल है जिनके बनाने के लिए बकरी का दूध, ये सारे आइटम और तिल का तेल ये सब यूज़ होता है, वो डालने से भी अच्छा खासा मदद मिलता है। और खाने में आप जितना फैट डोमिनेंट आइटम देंगे, जो कीटो डाइट की जो बात की जाती है ना कि जिसमें कार्ब्स बहुत कम होते हैं, राइस वाइस बहुत कम होता है और फैट बहुत ज़्यादा डोमिनेंट होता है, तेल, घी, या जो लोग नॉनवेज खाते हैं वो नॉनवेज आइटम, तो फैट डोमिनेंट डाइट अगर इस तरह के लोगों को, वात वाले लोगों को देंगे तो उनसे उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है और उनकी रिकवरी कई गुना ज़्यादा फास्ट होती है। याद रखिए वो व्यक्ति पागल नहीं है, वात दोष बढ़ने के कारण मन पे वो इस तरह की चीज़ें कर रहा है। अब वात को शांत कर देंगे, मन अपने आप शांत हो जाएगा। और ये जो वायु के कारण जो उतपटांग बातचीत करना, गाना बजाना, हाथ पैर को ठोकना पीटना, या फिर आप आज तेरा भाई फ्लाइट उड़ाएगा, इस तरह की जो चीज़ें हैं वो बंद हो जाएगी। ये वीडियो कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और ऐसे कौन से टॉपिक पे वीडियोस देखना चाहते हैं वो भी कमेंट करके बता सकते हैं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।